हेलो स्टुदेंट्स आज हम क्लास 11 चेप्टर रूंबर वन सम् बेस्तिरिक कंसेप्ट्स और केमस्ट्री को कॉंटिन्यू करेंगे तोड़े अवर टोपिक इस मास एंड वेट मास एंड वेट अब मास क्या होता है या वेट क्या होता है दोगों में सिर्फ स्लाइट डिफरेंसे ज्यादा डिफरेंसे नहीं होता अब सबसे पहले मास को पढ़ लेते हैं अमाउंट ओफ मेटर प्रेजिट इन सबस्टान्स कोई भी सबस्टान्स है कोई भी सबस्टान्स है उस सबस्टान्स के अंदर वो सबस्टान्स जिस भी मैंटर का बना हुआ है उस मैंटर का कितना अमाउंट प्रेजेंट है उस मैंटर का इतना अमाउंट प्रेजेंट है उसको हम क्या होते है मास ठीक है तो mass क्या है किसी भी substance के अंदर matter का कितना amount present है वो क्या होता होता होता? mass चीक है अब बात करते हैं weight की weight क्या है? weight mass ही होता है weight क्या होता है? mass ही होता है weight को भी होता हो सकते amount of matter present in substance there has a force exerted by gravity on an object यहां यह weight और mass में सर्फ आपको एक ही चीज़ का difference लेखने को मिल जाता है आप लोगों ने 9th class पर physics formula पढ़ा होता w is equals to mg, w is equals to m into z अगर gravity यहां पर नहीं है तो w क्या बजाएगा मेरा? m के equal हो जाएगा यानि की weight और mass क्या है? एक यही चीज़ है अगर उसके अंदर gravity की value included है तो वो क्या बन जाता है? अगर gravity included है then it is weight अगर gravity included नहीं है then weight और mass क्या होते है? equal होते हैं चीक है? अब weight जो है वो हर जगह पर change हो सकता है जहाँ पर जितनी gravity है उसके पोड़ी यहाँ पर gravity की value चेंज होगी और gravity की value के साथ साथ क्या change हुआ? weight चेंज हुआ लेकिन mass जो है वो change नहीं होता क्योंकि यह gravity के उपड़ी पेडल नहीं करता यह सिर्फ क्या है? mass is the only amount of metropolisati के substance ठीक है? अब यहाँ पे जो हमें mass या weight की SI unit देखने हों में जाती है वो होती है कि जी जो हमने last lecture में भी डिसकुस किया था ठीक है? next one is volume next one is volume volume is a space occupied by matter volume is a space occupied by matter अब उस matter ने कितना space occupied by matter ठीक है? that is called volume ठीक है? अब यहाँ पे volume की जो SI unit में देखने को में जाती है यह वो होती है, meter cube कौनसी होती है? meter cube लेकिन जो popular units है liquids की case में वो कौनसी होती है volume की? liter clear? अब हम बात करने temperature की temperature का है temperature is a degree of hotness or coldness temperature जो है किसी भी object की hotness और coldness को measure करने के लिए parameter है ठीक है? that is the degree of hotness और coldness अब temperature की मेरे को यहाँ पे तीन scale मिल जाते है ठीक है? तीन तरीके से मैं यहाँ पे temperature को क्या कर सकता हूँ? measure कर सकता हूँ first one is celsius scale जिसको हम कहा से कहा तक पढ़ते हैं 0 degree celsius to 100 degree celsius second one is Fahrenheit scale इसको हम पढ़ेंगे 32 degree Fahrenheit से 220 degree Fahrenheit तक और third one is Kelvin scale Kelvin scale को हम पढ़ें 273 Kelvin to 373 Kelvin अब इन celsius scale को आपस में इन दूसरे में convert अपने के लिए हमारे पास कुछ formula है वह formula में आपको यहाँ पर बता रहेता हूँ मुझे अगर value दे रखे है degree celsius की मालगो for example 25 degree celsius और अगर मुझे इसको change करना है फार 9 में तो मैं formula यूज करूँजा degree Fahrenheit is equals to 9 by 5 यहाँ पर degree celsius की value plus 32 यह value आपने यहाँ पर put करनी है degree celsius वाली आपकी जो degree celsius की value है वो किस में change हो जाएगी far right में change हो जाएगी वैसे ही अगर मैं चाहता हूँ कि मैं यहाँ पर degree celsius में मेरेको value दे रखे है और मैं उसको किस में change कर दूँ Calvin में चेंज करतो तो यहां पे मैं degree celsius की value को फुट करोगा जैसा ही एक 25 दिया है तो मैं 25 को यहां फुट करोगा और वो किस में चेंज रहेगी Calvin में चेंज रहेगी Clear? और यहां पे जो मुझे ऐसा unit देखने को बिल दाती है यहां पर मुझे टेंसिटी की जो एसा ही इने टेम को देखने को मिल जाती है किलो ग्राम मीटर क्यूब इन्वर्स किलो ग्राम मीटर क्यूब इन्वर्स ये किलो ग्राम पर मीटर क्यो अमीज गर्फे हैं चेप्टर को समझने में आपको काफी हैल्प मेली होगी ठीक है? ठेंक यू